So yes, welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. National Project Construction Corporation Limited NPCC की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2022। वैसे एनपीसीसी अपने आप में एक मिनी रत्न पीएससी कंपनी है, तो सरकारी नौकरी आपकी रहने वाली है। यस, यहाँ पर फ्रेशर्स एलिजिबल है, All India Apply कर सकते हैं। इन टोटल सेवन वैकेंसी निकाली गई है, जहां पर सीटीसी प्रोवाइड कर रहे हैं thirty nine thousand rupees per month. सीधा वॉक इन इंटरव्यू होने वाला है, कोई एग्जाम नहीं, कोई एप्लीकेशन फीस आपको पे नहीं करना है। बट देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले बता देता हूं ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। सबसे पहले यहां पर ये फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर जॉब है, एक साल का आपका कॉन्ट्रैक्ट बेसिस का जॉब है। दूसरी बात, यहां पर B B Tech in civil engineering वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो, फिट होते हो ये क्राइटेरिया में, तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो, जरूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुंच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। तो चलिए यार, अब डिटेल में बात करते हैं। वैसे ये ऑफिशियल पीडीएफ है, ऑफिशियल वेबसाइट पर आई थी। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, NPCC is a subsidiary of WAPCOS Limited और यहाँ पर आप देख सकते हो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है, मिनी रत्ना कंपनी है। ठीक है जी, यहाँ पर इन टोटल सेवन वैकेंसी निकाली गई है। चार है जनरल वालों के लिए, ओबीसी वालों के लिए दो है, एससी वालों के लिए एक है। साइट इंजीनियर की वैकेंसी है, सिविल लिखा गया है, इसलिए यहाँ पर essential qualification B BTech in civil engineering होना चाहिए। सैलरी आप यहाँ पर देख सकते हो thirty three thousand seven hundred and fifty rupees per month. तो फिर सर जी आपने थर्टी नाइन थाउजेंड क्यों कहा? क्योंकि इन एडिशन एम्प्लॉयज़ को यहाँ पर प्रोविडेंट फंड कंपनी के द्वारा मिलने वाला है अलग से, and a fixed medical allowance per month अलग से मिलने वाला है। तो अगर आप ग्रॉस अप चेक करोगे तो thirty nine thousand rupees per month का सैलरी बन जाता है। ठीक है, यहाँ पर आपका जो रिक्रूटमेंट है short term contract basis for one year का रिक्रूटमेंट है। और यहाँ पर आप अपर एज लिमिट देख सकते हो, फोर्टी ईयर्स का अपर एज लिमिट कहा गया है। वॉक इन इंटरव्यू आपका कहाँ पर होने वाला है, यहाँ पर बताया गया है हैदराबाद में आपका होने वाला है। तो जो भी नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स है, age, qualification, experience, caste certificate, ये सारा कुछ आपको लेकर जाना है। वैसे आपको बता दूं, ये आपका जो जॉब लोकेशन है यहाँ पर क्लियर कट बताया गया है, man power on contract basis for its southern eastern zone Bhubaneswar Odisha में आपका काम रहने वाला है। ठीक है, वैसे आगे जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूं। जैसे आप यहां पर देख सकते हो वॉक इन इंटरव्यू जो है उसका डेट और टाइमिंग दिया गया है। Schedule to be held on fifth August 2022। Candidate should register their attendance up to twelve noon on the same day. ठीक है, तो ये चीज आपको यहां पर नोट करनी है। अब बात करते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म, तो ये पीडीएफ के आखिरी में दिया गया है, जैसे आप यहां पर देख सकते हो पूरा का पूरा यहाँ पर फॉर्म दिया गया है जो आपको डिटेल में फिल करना है। फिल करने के बाद जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है वो लेकर के जाना है इंटरव्यू के समय, ताकि वेरिफिकेशन करने में उन्हें आसानी हो और आपको कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, तो इसी के साथ मुझे लगता है आज की वीडियो में एंड करता हूँ। फिर भी अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। And yes, that's it for today. अगर वीडियो पसंद आती है ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ऐसे ही ऑथेंटिक Job Updates के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Up till then take care, bye bye for now, see ya.